बाड़मेर में मिले अनोखे जीव की सच्चाई आख़िर क्या था, यह जाने पूरी खबर। मारवाड़ में मानसून की अच्छी बरसात होने के बाद से गाँवों में रौनक लौटी जाती है, यह तो आपने सुना ही होगा। आज जिले भर में एक ही बात का जिक्र हो रहा था कि बायतु के मातासर में एक अनोखा जीव मिला है। यह खबर आग की तरह सोशिल मीडिया पर फैल गई कि आखिर यह अनोखा जानवर है क्या जो बाड़मेर जिले में कभी नहीं दिखा। तो आइए आपको लेकर चलते हैं उस जगह जहां यह जानवर मिला है। जानकारी के मुताबिक कवास के पास भुरटिया मातासर गांव में यह अनोखा जीव मिलने से ग्रामीणों में हड़कंप मचने जैसी स्थिति देखने को मिली। लोग तरह तरह की बातें करते नजर आ रहे थे कि यह अनोखा जीव अपने शरीर से तीर जैसे जहरीले कांटे छोड़ रहा है। ग्रामीणों के लिए अचरज वाले इस जीव को लोग पकड़ने के लिए भरसक मेहनत करते नजर आ रहे थे। वहीं कुछ लोगों का कहना था कि वन विभाग रेस्क्यू करने के बजाय ग्रामीणों को इससे बचने की नसीहत दे रहा है। इस घटना से ग्रामीणों में भारी दहशत का माहौल नजर आ रहा था। लेकिन जिनको पता नहीं है उनको Panawara TV नेटवर्क आज इस प्राणी के बारे में आपको पूरी जानकारी देने की कोशिश करता है। तो आइए जानते हैं कि आखिर यह क्या जानवर था और कितना खतरनाक था। इस जानवर को आम भाषा में सेही कहा जाता है, मारवाड़ी में शेह भी कहते हैं। सेही सुअर की भांति घुरघुर ध्वनियां निकालती है। सेही अंग्रेजी Porcupine अथवा साही अफ्रीका और एशिया की प्राचीन दुनिया की सेहियाँ हिस्ट्रिक्स बड़ी, नाटी और छोटी टांगों वाली कृंतक होती हैं जिनकी एक छोटी अपरिग्राही पुच्छ होते हैं। शरीर और पुच्छ पृष्ठ और मोटे बालों के अतिरिक्त सुरक्षा के लिए लंबे, तेज, उत्थानशील काले और सफेद कंटकों या शूलों से आच्छादित होते हैं। जैसा कि सामान्यतया विश्वास किया जाता है, सेहियाँ अपने कंटकों को फेंककर आक्रमण नहीं करती हैं। भारतीय शिखरैधारी सेही हिस्ट्रिक्स इंडिका वनों, चट्टानी पहाड़ियों और तंग घाटियों में रहती हैं। सेही दिन का अधिकांश समय अपने बिल में व्यतीत करती है, परंतु रात्रि में फसलों, शाक सब्जियों और पौधों की जड़ों को खाने के लिए बाहर निकलती है। सेही सुअर की भांति घुरघुर ध्वनियां निकालती है। यह बाड़मेर जिले के रेतीले क्षेत्र में मिलने से वैज्ञानिकों के लिए सोचने वाली बात हो गई है। Panawara TV नेटवर्क की रिपोर्ट।